StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों, पिछले कुछ दिनों में adani group की कई खबरें आपको देखने को मिलेगी और कल एक बहुत इंपॉर्टेंट खबर आया था जब पता चला कि adani group ने इनडायरेक्टली एनडीटीवी का 29% स्टेक खरीद लिया है और 26% स्टेक खरीदने जा रही है, इसके लिए ओपन ऑफर दिया है। इसको लेकर कल रात को ही मैंने वीडियो बना दिया था, I am sure आपने देखा होगा। लेकिन इसी के साथ साथ एक और यहां पर खबर आया है और जो कि आप कह सकते हो adani group के लिए बुरी खबर है, और वो ये है कि जो रेटिंग एजेंसी है फिच ग्रुप, कई बार आपने सुना होगा इनके द्वारा जीडीपी का आंकड़ा क्या होगा, किस तरह की इकोनॉमी जाएगी, इस तरह के प्रेडिक्शंस किए जाते हैं, रिपोर्ट लाया जाता है। तो यहां पर फिच ग्रुप ने यह कहा है कि पूरा जो अडानी का एम्पायर है it is deeply over leveraged. तो इसका मतलब क्या हुआ, what is leverage का मतलब क्या होता है, यहां पर adani group के ऊपर कितना डेट है, कर्ज है, क्यों यहां पर यह चिंताजनक बताई जा रही है, ये सब कुछ मैं आपको बताऊंगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उसके पहले ध्यान रखिएगा दोस्तों, ट्वेंटी सेकेंड ऑफ अगस्त से UPSC का Batch स्टार्ट हो गया है। अभी भी आपके पास समय है थर्टी फर्स्ट ऑफ अगस्त तक आप इस Batch को ज्वाइन कर सकते हैं at a very affordable rate. ये 24 मंथ्स की वैलिडिटी होगी, चाहे 2023 हो या फिर 2024, दोनों की प्रिपरेशन कर सकते हैं। आपको हमारे वेबसाइट और ऐप पर जाना और ये सारे फीचर्स आपको मिलेंगे। मेंटरशिप हो गया, Live Classes हो गए, आंसर राइटिंग प्रैक्टिस आपके मेंस exam के लिए। सोच के देखिए, हमारी कोशिश यही है बार बार कि यहाँ पर आपको अफोर्डेबल रेट में दिया जाए, तो जल्दी इसको ज्वाइन कर सकते हैं। इसके अलावा अगर आपको एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना है तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। देखिए, फिच ग्रुप मैंने आपको बताया, इन्हीं का ही एक यूनिट है क्रेडिट साइट्स, उनके द्वारा एक रिपोर्ट निकाला गया और उस रिपोर्ट के अंदर यह बोला गया कि जो पूरा adani group है, जब मैं adani group कहता हूं तो adani group के अंदर आपको पता है बहुत सी सब्सिडरीज आती हैं, अलग-अलग कंपनीज हैं, इनका एंटरप्राइजेस है, पोर्ट्स के अंदर बिजनेस है, ग्रीन एनर्जी हो गया, पावर हो गया, सीमेंट हो गया, सुना ही होगा रिसेंटली किस तरीके से एसीसी इन्होंने खरीदा है, और भी बहुत सारे सेक्टर्स में आपको देखने को मिलता है। तो ये मैं पूरे एम्पायर की बात कर रहा हूं। यहां पर इनका जो कर्ज है वो बहुत ज्यादा बढ़ गया है और वर्स्ट के सिनेरियो में ये debt ट्रैप में जा सकते हैं और उसके बाद डिफॉल्ट भी कर सकते हैं, ऐसा इस ग्रुप का कहना है। इस, ये जो, ये जो रेटिंग एजेंसी है उनका कहना है अपने रिपोर्ट के अंदर। गौतम अडानी आपको पता ही है, ये फाउंडर हैं adani group के और, और बेसिकली आज के डेट में ये एशिया के रिचेस्ट पर्सन और टॉप 5 में आपको विश्व के अंदर देखने को मिलता है। तो adani group बेसिकली क्या है, काफी ज्यादा इन्वेस्टमेंट कर रही है, लेकिन इन्वेस्टमेंट का मतलब क्या है, क्या गौतम अडानी खुद से अपनी तरफ से पैसा लगा रहे हैं? नहीं, वो बहुत ज्यादा कर्ज ले रहे हैं बैंकों से, फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन से, काफी सारा डेट लिया जा रहा है और वो पैसा अपने कंपनीज में डाल रहे हैं, इसी को लेकर कहा जा रहा है। और इसी की वजह से अगर आप देखोगे तो पिछले एटलीस्ट 2 साल का आप रिकॉर्ड देखो, जिस प्रकार से इन adani group के शेयर्स बढ़े हैं, इट इज़ फिनोमिनल। मतलब मैंने तो शायद भारत में, मतलब भारत की अगर मैं बात करूं तो कोई भी इतना, इतने सारे शेयर्स एक साथ adani group के बढ़ते हुए मैंने नहीं देखा है। इनफैक्ट यहां पर अगर आप कंपेयर करो 2020 का, 2020 में अडानी एंटरप्राइज ये सबसे बड़ा है, adani group का सबसे बड़ा ये समूह है अडानी एंटरप्राइज। इनका एक शेयर का दाम था दो सौ आठ रुपए। सोच के देखिए आज के डेट में ये 3000 के आसपास आ गया है। अडानी ग्रीन 197 था, ये 2347। इस तरह से हर एक शेयर अगर आप देखोगे ना तो काफी ज्यादा आपको देखने को मिलेगा। लेकिन यहां पर जो रिपोर्ट सामने आई है उसमें यह बोला गया है कि हमारे पास लिटिल एविडेंस है कि यहां पर जिस प्रकार से कंपनी निवेश कर रही है उसमें इक्विटी कम है, मतलब कि जो कैपिटल लगाया जाता है प्रमोटर्स के द्वारा, जो उसके मालिक हैं उनके द्वारा, इक्विटी कम है और जो बैलेंस शीट है वो बहुत ज़्यादा स्ट्रेच है। स्ट्रेच जब हम कहते हैं तो बेसिकली हम यहाँ पर बात कर रहे हैं कर्ज काफ़ी ज़्यादा है। तो adani group ने अभी तक इसको लेकर कमेंट नहीं किया, लेकिन आपके मन में क्वेश्चन आएगा कि जब हम कर्ज की बात करते हैं तो कितना कर्ज है। यहाँ पर बताया जा रहा है कि adani group की छह लिस्टेड कंपनी है। अगर हम उसका बात करें, ध्यान रखिएगा मैं सिर्फ सिक्स लिस्टेड फर्म की बात कर रहा हूं। ये जो ग्रॉस डेट अगर आप देखोगे तो इट इज 2309 बिलियन रुपीस है। ध्यान रखना रुपीस की बात कर रहा हूं। अगर मैं सरल शब्दों में बताऊं तो इसको 2309 बिलियन को आप कह सकते हो 2.3 ट्रिलियन रुपीस, ठीक है। और it is nothing, basically it is 2.3 lakh crore. तो बेसिकली ये जो है 2.3 लाख करोड़, सोच के देखिए इतना कर्ज है ग्रॉस डेट। और इसमें से अगर आप ग्रॉस डेट में से कैश इन हैंड निकाल दो, कंपनीज के पास कैश भी होता है तो उसको अगर आप निकाल दो, कैश कहने का मतलब है कि लिक्विड फॉर्म में जो उनके पास पैसा रखा है कंपनी के पास, उसको भी अगर आप निकाल देते हो तो यहां पर टोटल जो नेट डेट होता है इट इज 1.7 लाख करोड़। सोचिए एक मतलब कि जो adani group है पूरा उनके ऊपर 1.7 लाख करोड़ का कर्ज है, तो जो कि बहुत ज्यादा है, ऐसा यहां पर रिपोर्ट के अंदर बताया गया है। और जैसे ही ये खबर आई, रिपोर्ट कल आई, तो adani group का कल का अगर आप देखोगे ना, आज की नहीं कल की मैं बात कर रहा हूं, यहां पर उनका जितने शेयर्स हैं वो एकदम डाउन जाने लग गए। इनफैक्ट यहां पर आप देख सकते हो जो मार्केट कैपिटलाइजेशन है, जो वर्थ है उनके हर एक कंपनी का, वो अडानी एंटरप्राइज 14,000 करोड़ कम हो गया इनका वर्थ, अडानी ग्रीन 27,000 करोड़ कम हो गया, अडानी पोर्ट्स 7,200 करोड़ कम हो गया। मतलब इनकी जो वैल्यू होती है ना, मार्केट कैपिटलाइजेशन कहते हैं, ये गिरता गया क्योंकि ये कल रिपोर्ट सामने आ गया था। अब मैं आता हूं कि यहां पर ओवर लिवरेज का मतलब क्या होता है। मैंने आपको बोला ना कि रिपोर्ट के अंदर बताया गया है कि adani group ओवर लिवरेज्ड हो चुका है। बेसिकली ओवर लिवरेज्ड का सिंपल अर्थ यह हुआ कि इसके ऊपर बहुत ज्यादा कर्ज है against the current cash flow, मतलब कंपनी के अंदर जो कैश फ्लो चल रहा है, इक्विटी है इनके पास, उसके मुकाबले इन्होंने बहुत ज्यादा कर्ज ले लिया है। जैसे कि मान लो एक सरल शब्द में अगर आप फर्दर मैं आपको बताऊं तो आपने सपोज कोई कंपनी स्टार्ट की, उसके अंदर एक लाख रुपए निवेश किया। अब एक लाख पे हो सकता है कि जो बैंक है, आप बैंक को पता है कि आप एक कंपनी स्टार्ट की हो, इसको बढ़ाना चाह रहे हैं, तो बैंक हो सकता है इसके ऊपर आपको 10 लाख रुपए यहाँ पर जो है लोन दे दे, हो सकता है 15 लाख दे दे, ठीक है, इतना ही तो हो सकता है। अब मान लो बैंक आपको 1 करोड़, 5 करोड़, 50 करोड़, मतलब आपने 1 लाख रुपए कैपिटल लगाया है कंपनी के अंदर, लेकिन आपको बैंक 50-50 करोड़ रुपए कर्ज दे रहा है, तो इसका मतलब क्या हुआ, ये ओवर लिवरेज्ड हो गया। तो आई होप कि ये चीज़ आप समझ पा रहे होगे। तो कंपनी बेसिकली क्या है कि अगर ओवर लिवरेज ज़्यादा हो जाती है तो आगे चलकर उसको कर्ज भी तो चुकाना है, तो इंटरेस्ट कैसे चुकाएगी, प्रिंसिपल कैसे चुकाएगी, ये सारी चीज़ों में प्रॉब्लम आ सकती है। और इसकी वजह से फर्दर क्या होगा, उसको इंटरेस्ट चुकाने में भी हो सकता है फिर से कर्ज लेना पड़ जाए, तो ये एक विशियस साइकिल में फंस सकती है। ये एक मेन प्रॉब्लम है which may lead to the company going bankrupt. और श्रीलंका का एक एग्जांपल देख लो, एक देश का भी एग्जांपल देख सकते हैं कि कोई देश बहुत ज़्यादा कर्ज ले रहा है, ले रहा है, ले रहा है और उसको चुका नहीं पाएगा, तो अल्टीमेटली यही होगा। तो ये रिपोर्ट के अंदर बोला गया है। बट क्वेश्चन ये भी है कि कंपनीज क्यों कर्ज लेती है। बहुत सिंपल, आप अपने लिए हो सकता है कार लोन लेते होगे, होम लोन लेते होगे, ठीक है, बेटर लाइफस्टाइल के लिए। वैसे कंपनी भी अपने आप को एक्सपैंड करने के लिए यहाँ पर कर्ज लेती है और अच्छी बात है कर्ज ले, ऐसा नहीं है कि कर्ज बहुत बुरा होता है। कंपनी को अगर एक्सपैंड करना है तो कर्ज लेकर ही वो कर सकते हैं और अल्टीमेटली क्या होगा, एम्प्लॉयमेंट क्रिएट होगा, जीडीपी की ग्रोथ मिलेगा। लेकिन जो कर्ज लिया जा रहा है क्या वो मैनेजेबल है कि नहीं है, ये डेफिनेटली देखना चाहिए। ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा ले लिए एंटिसिपेशन में कि, क्योंकि यूजुअली यही होता है, कंपनीज ये सोचकर चलती हैं कि जो वो काम कर रही हैं, प्रोडक्ट बना रही हैं, उसका डिमांड फ्यूचर में बढ़ेगा और उससे उनको प्रॉफिट आएगा। लेकिन जरूरी थोड़ी है। याद करिएगा जो रियल इस्टेट क्राइसिस वगैरह होते हैं तो रियल इस्टेट कंपनीज क्या करती हैं, बहुत सारा लैंड ले ले रही हैं ये एंटिसिपेशन में कि इसका दाम बढ़ेगा, लेकिन क्या हुआ, दाम घट गया। ठीक है, चाइना में क्या हो रहा है, रियल इस्टेट क्राइसिस। तो ये ये सारी प्रॉब्लम यहाँ पर कंपनी को झेलनी पड़ सकती है, ये यहाँ पर ध्यान रखना है। अब क्वेश्चन ये भी है कि मान लो कोई कंपनी ओवर लिवरेज्ड होती है, जैसे कि in case of Adani group, तो यहां पर क्या प्रॉब्लम हो सकता है कंपनी के साथ? कंपनी के साथ प्रॉब्लम ये हो सकता है कि फ्यूचर का जो ग्रोथ प्लान है वो यहां पर खतरे में आ सकता है। टाइम पे अगर वो पैसे नहीं चुकाएंगे तो जो क्रेडिटर्स हैं वो क्या कर सकते हैं, उसको प्रोसीडिंग्स के लिए भेज सकते हैं, केस दर्ज कर सकते हैं। तो एक प्रकार से फ्यूचर का जो बोरोइंग है कंपनी का, फ्यूचर का जो ग्रोथ है, उसके ऊपर लिमिटेशंस लग जाता है। यहां पर जो नए इन्वेस्टर्स हैं उसको लाने में मुश्किल होती है, बहुत सारी प्रॉब्लम आ सकती है। लेकिन इसके साथ साथ मैं एक और चीज बता दूं जो कि रिपोर्ट के अंदर बोला गया है कि adani group के केस में एक पॉजिटिव भी है। वो पॉजिटिव क्या है कि ग्रुप का, ये जो adani group है उनका रिलेशंस बैंकों के साथ बड़ा अच्छा है और जो करंट में सरकार है, एडमिनिस्ट्रेशन है, नरेंद्र मोदी की सरकार है, उनके साथ भी तालमेल काफी अच्छा है। तो ये एक पॉजिटिव खबर है अडानी को। देखो ये सब मैं नहीं कह रहा हूं, ये रिपोर्ट में लिखा हुआ है, वही मैं आपको बेसिकली बता रहा हूं। और इसके अलावा adani group का अभी तक अगर परफॉर्मेंस देखा जाए तो उन्होंने बहुत से स्टेबल कंपनीज बनाई हैं, जैसे अडानी एंटरप्राइज अपने आप में एक काफी स्ट्रांग कंपनी बन चुकी है, इंफ्रास्ट्रक्चर पर फोकस करते हैं। और आपको पता है सरकार नेशनल इंफ्रास्ट्रक्चर पाइपलाइन लेकर आई है, एक लाख करोड़ खर्च करने की बात है अगले पाँच सालों में। तो इससे क्या होगा कि कंपनी को भी अल्टीमेटली फायदा होगा, उसको कॉन्ट्रैक्ट मिलेगा और यहाँ पर वो काम कर सकेगी। तो ये एक पॉजिटिव साइड है। लेकिन फाइनली कंक्लूजन क्या निकलता है? देखो कंक्लूजन यही है कि दो साल पहले अगर आप देखोगे जो गौतम अडानी है उनका वेल्थ था टेन बिलियन डॉलर, आज के डेट में one thirty six billion dollar तक पहुंच चुका है according to Bloomberg billionaires index के अकॉर्डिंग, राइट। और लेकिन प्रॉब्लम क्या है कि ये जो वेल्थ होता है ये पेपर वेल्थ होता है। ध्यान से समझिएगा कि ये जो हम टोटल वेल्थ की बात करते हैं, ऐसा नहीं है कि आज के डेट में गौतम अडानी का जो कंपनी है क्या वो किसी को भी बेच पाएंगे, ये आसान नहीं होता है। कौन खरीदार होगा, इतना सारा कौन पैसा पे करेगा वो खरीदने के लिए। तो वैसे तो सभी का इसी तरह से कैलकुलेट किया जाता है वेल्थ जो होता है, चाहे बिल गेट्स हो, मुकेश अंबानी हो, कोई भी हो, लेकिन अल्टीमेटली ये होता पेपर वेल्थ है, जो स्टॉक होल्डिंग्स हैं उनकी उसके ऊपर डिपेंड करता है। तो देखना होगा किस तरह से जो कंपनी है वो रिएक्ट करती है इसके ऊपर, क्या फर्दर डेट बढ़ता है नहीं बढ़ता है। बट आई होप कि ये वीडियो के माध्यम से जो करंट में खबर चल रही थी आपको समझ में आ गया होगा। और जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्योंकि हम इकोनॉमिक्स की बात कर रहे हैं, क्या बता सकते हो इकोनॉमिक्स के अंदर फिक्स्ड ओवरहेड कॉस्ट ये किसको कहा जाता है? इसका राइट आंसर आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग-अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया UPSC की तैयारी आप काफ़ी आसानी से कर सकते हैं using the code Ankit live, ताकि मैक्सिमम आपको डिस्काउंट मिले। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूँ आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।